आज है 4th of April, स्टार्ट करते हैं आज के MCQ क्वेस्टिन्स आज का फर्स्ट क्वेस्टिन है Consider the following statements regarding निक्षे पोशन योजना यहाँ पर निक्षे पोशन योजना से सम्बंधित कुछ कतन दिये गए हैं जिन पर आपको विचार करना है First statement है, All notified TB patients are beneficiaries for the scheme and second, A financial incentive of Rs. 500 per month is provided for each notified TB patient for the duration for which the patient is on anti-TB treatment और यहाँ पर आपसे निक्षे पोशन योजना से सम्बंधित कौन सा कतन सही है यह पूचा जा रहा है इस question में आपका correct option हो जाएगा Option C, यहाँ पर आपके दोनों ही statements correct हैं आप यहाँ देख सकते हैं इस योजना का जो purpose है वो यह है कि प्रोवाइड किया जा सके nutritional support to TB patients through financial incentives और इसकी nodal ministry है, Ministry of Health and Family, Belfare इसके लिए eligibility है, TB patients notified on or after 1st April 2018 including those already undergoing treatment and they must be registered on the Nixie portal इसके साथ ही अगर TB की बात करें तो यह Mycobacterium tuberculosis नमक बैक्टिरिया की कारण होता है और यह मनुस्यों में सबसे अधिक फेफड जो अंग होता है, फेफडों को प्रभावित करता है TB बिमारी की प्राचीनता की बात करें तो यह काफी प्राचीन बिमारी है और इसके प्रमार हमें लगबग 3000 इसापुर्व मिश्र में मिले हैं वायू की माध्यम से इसका संक्रमण होता है जैसे की खासने से, छींकने से या थूकने से जो कीटाणू होते हैं वो वायू में फैल जाते हैं और इससे संक्रमण का खत्रा और बढ़ जाता है बढ़ते हैं निक्स क्वेशिन की ओर आप से पूचा जा रहा है और आपको बताना है कि निमलिखित में से इस पहल का प्राथमिक फोकस क्या है पस्ट स्टिट्मेंट है आपको बताना है कि अटम्स फोर क्लाइमिट इनिशेटिव जो है उसका प्राइमरी फोकस क्या है और इस क्वेशिन में आपका कर्रेक्ट ओप्शन हो जाएगा ओप्शन बी इसका फोकस है तो डवलोप अडवांस नुक्लियर टेखनोलजीज फोर सस्टेनेबल डवलोप्मेंट आप यहां देख सकते हैं और इसके फोकस की बात करें तो International Atomic Energy Agency की बात करने तो इसको establish किया गया था 1957 में under United Nations और इसका headquarter है Vienna, Austria में इसके establishment का purpose है कि ये promote कर सके peaceful use of nuclear energy and prevent the use of nuclear science and technology for military purposes वर्तमान समय में इसमें 170 members है बढ़ते हैं next question की ओर आपसे पूछा जा रहा है हाली में इसरो की दौरा launch किया गया उपग्रह जिसका नाम है INSET 3DS ये निम्लिकित में से किसी सम्बंधित है आपको ये बताना है आपके options है space science satellite, communication satellite, meteorological satellite या फिर navigation satellite और इस question में आपका correct option हो जाएगा option c ये है एक meteorological satellite आप यहां देख सकते हैं So, INSET 3DS is an exclusive meteorological satellite released by ISRO with the primary objective of providing continuity of services to the existing in-orbit INSET 3D and 3DR satellites and significantly enhancing the capabilities of INSET system. So, it is flagged off to the SC launch port on January 25th, 2024 for the launch onboard GSLB F-14 So, अभी हमने देखा कि इसको launch किया गया है 37 धवन space center से जो कि एक primary space port है ISRO का और यह स्थित है स्री हरी कोटा आंध्र क्रदेश में So, INSET 3DS ये एक मौसम संबन्थी उपगरा है और ये तीसरी पीढ़ी का मौसम उपगरा है इसको geosynchronous satellite orbit या हम जिसे GTU कहते हैं उसमें तैनात किया गया है और ये उपगरा मौसम का अवलोकन करने भविशिवानी करने और आपदा चेतावनी के लिए भूमी और महासागरों या सतहों की निगरानी करेगा बढ़ते ही नेक्स्ट क्वेशिन की ओर Consider the following statements regarding World Water Development Report 2024 यहाँ पर आपसे विश्व जल विकास रेपोर्ट 2024 से संबंदित कुछ कथन दिये गए हैं जिन पर आपको विचार करना है फर्स्ट स्टेटमेंट है अग्रिकल्चर अकाउंट पर 90% अफ फ्रेश वाटर विड्रॉल्स और आपसे करेक्ट स्टेटमेंट पूछा जा रहा है कि विश्व जल विकास रेपोर्ट से संबंदित कौन सा कथन सही है यह आपको बताना है और इस क्वेस्टिन में आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी यहाँ पर आपका सेकेंड स्टेटमेंट करेक्ट है जबकि फर्स्ट इनकरेक्ट है आप यहाँ देख सकते हैं इसके साथ इस्के साथ इसरोड के अनुछार के लघ्याइज थेसिर्एट लेह आपका messy टो ओनिए plan वित्ट है strict इसके साथ ही इस एपोर्ट के अनुषार, Lake Chad has significantly diminished in size by 90% over the past 60 years and this indicates severity of water resources depletion. इसके साथ ही 50% of the world's population experiences severe water scarcity for at least part of the year. So आप ध्यान रखेंगे, जो United Nations World Water Development Report है, इसकी जो heading रही है या tagline वो रही है, Water for Prosperity and Peace. विश्वेच चल दिवस की बात करें, तो ये हम मनाते हैं 22 March को. बढ़ते हैं, next question की ओर. What is the name of India's first AI-based film? आप से पूछा जा रहा है भारत की पहली, AI-based जो film है, उसका नाम क्या है? आपके options हैं, Noah, Techno Saga, Iridescent या फिर इरा. आपका बताना है की भारत की पहली AI-based film का नाम क्या है? और इसका correct option हो जाएगा, option D. इसका नाम है, इरा. आप यहाँ देख सकते हैं. इरा फीचर एक्टर रहिक पोस्रॉय, करिष्मा कोटक, राजी शर्मा और रक्षित बंदारी इन प्रोमिन रोल्स. इस प्रोदेट बीग फिल्म्स मेडिया और डिर्टेट भाटचार्जी, इस विल्म इसेट नेशन्वाट इन थेटर्स अप्रिल 4. तो आप ध्यान रखेंगे, भारत की पहली जो AI-based फिल्म है, वो है इरा. बढ़ते हैं, नेक्स क्वेशन की ओर, कच्चे थी वो आइलेंट, रिसेंटली सीन इन दे निव्ज, इस सेचुएट बेविन विच आफ दीज तो कंट्रीज, आप से पूँचा जा रहा है, हाली में खबरों में रहा, कच्चे थी वो दीव, किन दो देशों के बीच में इस्तित है, आपके ओप्शन से, इंडिया एन बांगलादेश, इंडिया एन मियामार, इंडिया एन स्रे लंका, या फिर स्पेंड एन फ्रांस, और इस क्वेश्चन में आपका करेक्ट ओप्शन हो जाएगा, ओप्शन सी, ये इस्तित हैं, इंडिया और स्रे लंका के मध्या, आप यहाँ देख सकते हैं, So, documents obtained through an RTI application by Tamil Nadu's BJP chief, के अन्ना मलाई reveals India's inconsistent approach to Kachethevoo island dispute with Sri Lanka. So, इस island की बात करें, तो ये एक small island है in the Park Strait, lacks a permanent settlement and fresh water source. So, it is administered by both India and Sri Lanka historically, a 1974 agreement marked its boundary, Indian fishermen particularly from Tamil Nadu faces challenges due to conflicting claims over the island. So, Kachethevoo देख की बात करें, तो ये भारत और श्रे लंका के बीच, जो पाक जल्डमरू है, वहाँ पर अस्थित हैं, और आपने देखा, कि 1974 में एक agreement हुआ था, उस समय की तब जो प्रधान मंत्री थी, इंदिरा गांधी और स्रे लंका के प्रधान मंत्री थे, आर्डी भंडार नाएके. तो इस समझोते के तहत ये हुआ था, कि जो भारतिये मच्वारे हैं, वो द्विप के चारो और मच्छली पकड सकते थे, और वहाँ पर इन्हें अपने जाल सुखाने की अनुमती थी. साथ ही, जो भारतिये तीर्थ यात्री हैं, उनको द्विप पर इस्थित जो कैथोलिक मंदिर है, वहाँ पर यात्रा करने की अनुमती दी गई थी. आप यहाँ इमेज में कच्छा थे वो जो आइलिंड है, इसके इस्थिति को देख सकते हैं. आज के करंट अफेर सेशन में इतना ही, थैंक यू फो वाचिंग, डू लाइक, सेर एंड सब्सक्राइब.